हेलो फ्रेंड्स, हमारे अपने चैनल what The Film में आपका स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं Voot select पे आई एक न्यू सीरीज ranjish hi sahi के बारे में। इस सीरीज के 8 एपिसोड हैं। सारे एपिसोड्स की लेंथ 30 से 40 मिनट तक की है। ये एक डार्क रोमांटिक ड्रामा सीरीज है। इस सीरीज की कास्ट में है Tahir raj Bhasin, Amrita Puri, Amala Paul और इस सीरीज के डायरेक्टर हैं Pushpdeep Bhardwaj. ये कहानी इंस्पायर्ड है फिल्म डायरेक्टर mahesh Bhatt की रियल लाइफ स्टोरी से। इसमें कहानी 70 के दशक के स्ट्रगलिंग डायरेक्टर शंकर वत्स और अभिनेत्री आमना परवेज के अफेयर के इर्द गिर्द घूमती है। अपनी 3 फिल्म्स के फ्लॉप होने के बाद वह अपनी फैमिली को सपोर्ट करने के लिए अपनी 4th film बनाने का संघर्ष कर रहे हैं। उनके परिवार में है उनकी माँ, पत्नी अंजू, बेटी आरती और भाई गणेश। पहला एपिसोड 1976 में शुरू होता है, जिसमें शंकर अजनादाम धर्मशाला से बाहर निकाल दिए जाते हैं। बाद में उनके एक्टर फ्रेंड विनोद कुमार उन्हें गुजरते हुए देखते हैं और उनके साथ अजनादाम आश्रम लौटने को कहते हैं। उनकी बातचीत में विनोद कुमार द्वारा भगवान कहे जाने वाले आध्यात्मिक गुरु ओशो रजनीश को रेफर करते हैं, जिन्हें शंकर एक दिखावा मानते हैं। फिर उनकी लाइफ में एंट्री होती है आमना परवेज की और आमना उनके साथ एक फिल्म करने को तैयार हो जाती है। आमना के हाँ करने के बाद शंकर को लगने लगता है कि अब उनका करियर सेट हो जाएगा, बट कब उन दोनों के बीच की दोस्ती प्यार में बदल जाती है, यही है कहानी ranjish hi sahi की। इस सीरीज में डायरेक्टर शंकर वत्स के बचपन और स्ट्रगल को भी दिखाया गया है। घड़ियों की मरम्मत करने वाले वॉचमैन का एंगल बहुत बढ़िया है। बात करें एक्टिंग की तो ताहिर राज ने शंकर वत्स के रोल में अपना दिल लगा दिया है। Amrita puri ने अंजू के रूप में एक ऑनेस्ट प्रदर्शन किया है। Amala paul का रोल बहुत ही मुश्किल पार्ट था, उनका कैरेक्टर आपको बिल्कुल भी निराश नहीं करेगा। जरीना वहाब ने शंकर की माँ, नैना सरीन ने आमना की सेक्रेटरी मैरी, मदन देवधर आमना का ड्राइवर अब्दुल, सौरभ सचदेवा निर्माता जगमोहन सेठ और उदय चंद्र वॉचमैन अपनी भूमिका बहुत ही प्रभावी ढंग से निभाते हैं। 1970 का जो सेटअप बनाया गया है वो काफ़ी रियलिस्टिक लगता है। बात करें सीरीज़ के रिव्यू की तो जिन लोगों को mahesh Bhatt और Parveen Babi की लव स्टोरी में इंटरेस्ट है तो वो ये सीरीज़ ज़रूर देखें। पर्सनली मुझे ये सीरीज़ बहुत ही स्लो लगी और कहानी में कोई दम नहीं लगा। अगर आप लोगों को याद हो तो 2006 में आई मूवी वो लम्हे भी इसी स्टोरी लाइन पे बेस है। मैं इस सीरीज़ को दूंगी 2.5 स्टार 5 में से। अगर आपको हमारा ये रिव्यू अच्छा लगा तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.